Hello and welcome to my channel, this is Amrohi. आज हम लोग DAILY CURRENT AFFAIRS के इम्पॉर्टेंट MCQs को डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम लोग टॉपिक को डिस्कस कर लेते हैं कि किस किस टॉपिक पर हम लोग MCQs को डिस्कस करेंगे। आज का पहला टॉपिक है थ्वेट्स ग्लेशियर, ठीक है, इसे डूम्सडे ग्लेशियर भी कहा जाता है। इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। International day of human space flight के बारे में डिस्कस करेंगे। देन हम लोग डिस्कस करेंगे टीका उत्सव के बारे में, ठीक है। उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे बाफ्टा अवार्ड के बारे में, ठीक है। उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे एएफसी लीग के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे न्यू इक्वाडोर प्रेसिडेंट के बारे में कि कब अपॉइंट होगा, ठीक है। सफारी के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, ये क्या है, ठीक है। आईएनएस सर्वेक्षक के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग एक एक कर डिस्कस कर लेते हैं। Question number one, Thwaites glacier is located in. Thwaites glacier कहाँ स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा option number B is correct, ठीक है। इसे समटाइम्स डूम्सडे ग्लेशियर भी कहा जाता है, ठीक है, डे ग्लेशियर, ठीक है। ये न्यूज़ में इसलिए है, ऐसा कहा जा रहा है कि ये बहुत तेज़ी से मेल्टिंग हो रहा है, ठीक है, बिकॉज ऑफ क्लाइमेट चेंज, ठीक है। अगर इस तरह से वो पिघलते रहेगा तो जो समुद्र है हमारे, ठीक है, जो सी लेवल है उसका लगभग हाफ मीटर जो है वो ऊपर उठ जाएगा, ठीक है, इसलिए बहुत न्यूज़ में है। Question number two, international day of human space flight is celebrated. International day of human space flight कब सेलिब्रेट किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, twelfth April को सेलिब्रेट किया जाता है। बारह अप्रैल उन्नीस सौ इकसठ को, ठीक है, रूस के यूरी गागरिन ने पहली मानव अंतरिक्ष उड़ान भरकर पृथ्वी की परिक्रमा करने वाले इंसान बन गए थे। इसी उपलब्धि की पचासवीं वर्षगांठ पर संयुक्त राष्ट्र महासभा ने दो हज़ार ग्यारह से इस दिवस को सेलिब्रेट करने की घोषणा की थी, ठीक है। उद्देश्य क्या है? अंतरिक्ष विज्ञान एंड प्रौद्योगिकी के इम्पोर्टेंट को बताना है, ठीक है। Question number three, which of the following won the best film award 2021 in BAFTA? BAFTA award 2021 में किस फिल्म को बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, नोमैडलैंड। ठीक है, बेस्ट एक्टर की अगर बात करें तो एंथोनी हॉपकिंस। ठीक है, Question number four, which of the following host A F C champion league? निम्न में से कौन ए एफ सी चैंपियन लीग की मेजबानी करेगा? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, India. ठीक है, इंडिया के गोवा में इसे आयोजित किया जाएगा। ठीक है, इसमें इंडिया का पहली टीम, ठीक है, एफ सी गोवा इसमें पार्टिसिपेट करेगा। ठीक है, Question number five, who among the following will become the new president of Ecuador? निम्न में से कौन इक्वाडोर के नए राष्ट्रपति बनेंगे? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, Guillermo Lasso. ठीक है, इन्होंने एंड्रेस अराउज को हराकर, ठीक है, ये चुनाव जीता है। 24 मई को ये पदभार ग्रहण करेंगे। ठीक है, ये जो है कंजर्वेटिव पार्टी के नेता हैं। Question number six, what is I N S Sarvekshak? I N S Sarvekshak क्या है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, survey ship है। Question number seven, recently seen in the news Safari scheme is related to. हाल ही में न्यूज़ में रहा सफारी स्कीम किससे संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा option number A is correct, certification scheme for aquaculture products. ठीक है, ये जो है, अ, frozen shrimp is Indian largest exported sea food है। ठीक है।
Hope you enjoy this video. For the latest video, like and subscribe my channel and don't forget to press the bell icon to stay updated. Thanks for watching.